प्यारे बच्चों, आज के इस भाग में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपकी लेखा शास्त्र की दूसरी पुस्तक के पहले अध्याय का अंतिम भाग देखने जा रहे हैं। इस अध्याय का नाम है अंश पूंजी का लेखांकन। इस अध्याय के पिछले तीन भागों में हमने अंश पूंजी अर्थात शेयर कैपिटल की बारीकियों को समझा है। वह जो पिछला भाग हमने देखा, उसमें हमने कुछ विशेष परिस्थितियों में शेयर इशू यानी अंश जारी करने से जुड़ी हुई प्रविष्टियों को भी समझा। हमने देखा था कि कैसे जब एक कंपनी जितने अंश जारी करती है, उसे उससे ज़्यादा अंशों के आवेदन प्राप्त हो जाएँ तो वह उस परिस्थिति में क्या करती है, उसके पास क्या विकल्प हैं, वह उन विकल्पों के अनुसार वह किस प्रकार की प्रविष्टियाँ करती है। हमने आपको बोला था कि अगले भाग में हम और भी कुछ ऐसी परिस्थितियाँ देखेंगे। तो आज के भाग में हम ऐसे कुछ चुनी हुई किंतु महत्वपूर्ण परिस्थितियों की चर्चा करेंगे। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहली परिस्थिति बच्चों आज हम लेंगे कि मान लीजिए एक कंपनी ने जितने अंश जारी किए हैं उसे उनसे कम आवेदन प्राप्त हो तो उसे हम क्या बोलेंगे और उसका क्या करेंगे। यदि कंपनी ने जितने अंश जारी किए उससे उससे कम आवेदन मिलते हैं तो इसे हम अंशों का न्यून अभिदान के नाम से जानते हैं। बच्चों, ऐसी परिस्थिति में कंपनी को केवल एक चीज देखनी होती है कि सेबी अर्थात security exchange board of India, जो कि भारत में शेयर बाजार के से जुड़े हुए सभी नियम कानून और दिशा निर्देश तैयार करती है, उसके दिशा निर्देश के अनुसार हर कंपनी जो जनता को शेयर जारी करती है उसके द्वारा जारी किए गए शेयर या अंशों की संख्या के 90% आवेदन उसे कम से कम प्राप्त हो जाने चाहिए। यदि कंपनी को 90% से भी कम आवेदन प्राप्त होते हैं तो उसे जितने भी आवेदन प्राप्त हुए हैं उन सभी आवेदनों को अस्वीकार करके आवेदनकर्ताओं की राशि को वापस करना होता है। यदि आवेदन 90% हो चुके हैं, भले ही वो पूरे ना हुए हों, तो भी कंपनी उन आवेदनों के साथ आगे बढ़ सकती है और ठीक उसी प्रकार की प्रविष्टियाँ कर सकती है जैसे हमने पिछले भागों में देखा। अर्थात मान लीजिए एक कंपनी ने 1000 अंश जारी किए, 1000 का 90% अर्थात 900 अंशों के आवेदन उसे कम से कम चाहिए। मान लीजिए कंपनी को 950 अंशों के आवेदन प्राप्त हुए, तो क्योंकि उसने 90% की सीमा को पास कर लिया है, उसे पार कर लिया है, तो अब वह कंपनी साधारण प्रविष्टियों के साथ इन 950 आवेदनों को लेकर अपने लेखांकन के अंदर इसको दर्शा सकती है। तो अर्थात यह न्यून अभिदान की स्थिति बहुत ही सरल स्थिति है। सिर्फ इसमें यह देखना होता है कि 90% से कम आवेदन नहीं होने चाहिए।
अगली परिस्थिति की ओर बढ़ते हैं। बच्चों, अगली परिस्थिति है अंशों का अधिमूल्य पर निर्गमन। बच्चों, अधिमूल्य आप नाम से भी समझ सकते हैं कि जो एक अंश का मूल्य है, जब कंपनी उससे अधिक मूल्य पर उसे जारी करती है। मान लीजिए दस रुपए का अंश कंपनी बारह रुपए पर जारी कर रही है, पंद्रह रुपए पर जारी कर रही है, तो मूल्य से अधिक पर जारी करना अधिमूल्य पर निर्गमन कहलाता है। इसे हम अंग्रेजी भाषा में सिक्योरिटी प्रीमियम या प्रीमियम पर इशू करना भी कहते हैं कि कंपनी ने शेयर की कीमत से ज्यादा पैसे लोगों से मांगे हैं। ऐसा साधारणतः बड़ी-बड़ी कंपनियाँ करती हैं जिनकी बाजार में एक अच्छी पकड़ व अच्छी पहचान है, उन्हें अपने अंशों की कीमत से ज़्यादा कीमत भी जनता देने को तैयार रहती है। तो वो इसका फ़ायदा उठाने के लिए अपनी मेहनत, अपनी जो उनकी गुडविल, जो उनकी एक पहचान बनी हुई है, उसका फ़ायदा उठाने के लिए वो अपने अंशों की कीमत से ज़्यादा कीमत पर भी उन्हें जारी कर सकते हैं। इस अधिक राशि को, जैसा कि मान लीजिए दस रुपये का अंश बारह रुपये में जारी किया गया, तो यह जो दो रुपये की अधिक राशि है इसे हम अधिमूल्य के नाम से जानते हैं। कई बार इसे प्रतिभूति अधिलाभ के नाम से भी जाना जाता है। तो बच्चों, कंपनी अधिनियम के कुछ नियम कानून इस सिलसिले में बनाए हुए हैं, उसे हर कंपनी को मानना होता है। यदि कोई कंपनी प्रीमियम पर यानी अधिलाभ पर अंशों को जारी करती है तो उस प्रीमियम की राशि को उसे एक अलग खाते में सुरक्षित रखना होता है। जैसा कि आप देख सकते हैं, उस खाते को हम प्रतिभूति अधिलाभ या सिक्योरिटी प्रीमियम खाता कहते हैं। यह कंपनी के तुलन पत्र अर्थात बैलेंस शीट में समता व दायित्व शीर्षक के अंदर आरक्षित व अधिक्य मद शीर्ष में, जिसे हम रिजर्व एंड सरप्लस के नाम से भी जानते हैं, उस मद के अंदर दिखाया जाएगा, क्योंकि कंपनी उस प्रीमियम की, उस अधिलाभ की राशि को एक अलग खाते, एक अलग नाम से रखती है, आरक्षित करके रखती है, जिसे हम सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व यानी प्रतिभूति अधिलाभ आरक्षित खाता भी कहते हैं। इसे आरक्षित करने का अर्थ यह हुआ कि कंपनी इस राशि को केवल कुछ विशेष परिस्थितियों में ही उपयोग कर सकती है। इस राशि का उपयोग जिन परिस्थितियों में किया जा सकता है उनमें से कुछ मुख्य परिस्थितियाँ इस प्रकार हैं कि यदि कोई कंपनी पूर्ण भुगतान बोनस अंश जारी कर रही है, यानी फुल्ली पेड बोनस शेयर, यानी कंपनी अपने शेयर धारकों, अंश धारकों को बोनस में यानी मुफ्त में शेयर दे रही है, तो उस मुफ्त में दिए गए शेयर का जो मूल्य है उस मूल्य का भुगतान कंपनी इस आरक्षित राशि से कर सकती है। इसके अतिरिक्त कंपनी अपने प्रारंभिक व्ययों के अभिलेखन के लिए भी इस राशि का उपयोग कर सकती है। प्रारंभिक व्यय का अर्थ है जब एक कंपनी अपना पंजीकरण, रजिस्ट्रेशन करवाती है, उससे पहले जो उसको खर्चे उठाने पड़ते हैं, उन खर्चों को हम प्रारंभिक व्यय कहते हैं। उन खर्चों के अभिलेखन के लिए कंपनी इस राशि का उपयोग कर सकती है। इसके अतिरिक्त यदि कंपनी अपनी प्रतिभूतियों को बट्टे पर यानी डिस्काउंट पर जारी करती है तो उस बट्टे या डिस्काउंट की वजह से कंपनी को जो हानि या व्यय हुआ, उस व्यय या हानि को अपलिखित यानी कि राइट ऑफ करने के लिए, उसको खातों से हटाने के लिए भी कंपनी इस राशि का उपयोग कर सकती है। इसके अलावा यदि कंपनी अपने ही अंशों का क्रय कर रही है, यानी अपने अंशों को बाजार से वापस खरीद रही है, उस वक्त जो उसे राशि की आवश्यकता है वहां भी वो इस राशि का इस्तेमाल कर सकती है। तो ये कुछ मुख्य परिस्थितियां हैं जहां पर कंपनी इस राशि का इस्तेमाल कर सकती है। इसके अलावा इस राशि का इस्तेमाल और कहीं नहीं हो सकता, इसलिए हम इसे एक आरक्षित राशि कहते हैं और इसे आरक्षित यानी रिजर्व करके रखते हैं सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व नाम के खाते में। तो बच्चों, अब प्रतिभूतियों के अधिलाभ का अर्थ हमने समझ लिया, हमने यह भी देख लिया कि उसको आरक्षित रखकर कहाँ उपयोग किया जा सकता है। अब एक उदाहरण की सहायता से हम देखते हैं कि जब कंपनी अधिलाभ या प्रीमियम पर अंश जारी करती है तो उसका खातों में किस प्रकार प्रविष्टियों के साथ दिखाया जाता है। हमारे सामने एक उदाहरण है जिसमें जुपिटर कंपनी लिमिटेड ने दस रुपए प्रत्येक वाले पैंतीस हजार अंश दो रुपए के अधिलाभ पर जारी किए। तो बच्चों, दस रुपए का एक शेयर दो रुपए के अधिलाभ यानी बारह रुपए पर जारी हुआ है। हालांकि प्रश्न हमें अधिकतर यह बताएगा कि यह दो रुपए का अधिलाभ किस किश्त पर मांगा जाएगा, आवेदन पर, आवंटन पर, प्रथम या द्वितीय मांग आदि पर। पर यदि प्रश्न में इससे जुड़ी जानकारी ना हो तो हम स्वतः यह मान सकते हैं, हम खुद यह मान सकते हैं कि यह दो रुपए आवंटन पर मांगे जाएंगे। हालांकि इस प्रश्न में हमारे सामने यह दिया गया है कि यह दो रुपए का जो अधिलाभ है वह आवंटन पर ही मांगा गया है। ना भी दिया हो तो भी आप ध्यान रखेंगे कि आप इसे आवंटन पर ही मानते हैं। तो 10 और 2 12 रुपए में ये कुल ये शेयर जारी हुए हैं, जिसमें से तीन रुपए आवेदन पर मांगे गए, पांच रुपए अधिलाभ के सहित मांगे गए हैं बच्चों। तो पांच रुपए अधिलाभ के सहित हैं, तो आप यहां ध्यान रखेंगे कि इसका अर्थ हुआ तीन प्लस दो, यानी कि तीन रुपए तो अंशों की जो अंकित मूल्य है उसका हिस्सा है और दो रुपए इसमें अधिलाभ का हिस्सा है। तीन और पांच आठ रुपए यहां हो चुके हैं, बचे चार रुपए। वो चार रुपए प्रथम व द्वितीय मांग पर मांगे गए।
अंशों का पूर्ण रूप से अभिदान हुआ, समस्त राशि को प्राप्त किया गया। कंपनी की पुस्तकों में इसकी हमें रोजनामचा प्रविष्टियाँ यानी जर्नल एंट्रीज करके दिखानी है। अब आगे चलते हैं और इसके हल की तरफ़ नज़र डालते हैं। पहली एंट्री बहुत सरल, हमने कई बार कर ली अब तक कि जब हमें राशि प्राप्त होती है तो हम बैंक खाते को डेबिट करते हैं और अंश आवेदन खाते को क्रेडिट करते हैं। इस वक्त कंपनी ने तीन रुपए मांगे हैं और उसने पैंतीस हज़ार शेयर यानी अंश जारी किए हैं। तो पैंतीस हज़ार गुणा तीन यानी एक लाख पाँच हज़ार रुपए हमारे पास आ गए। इस एक लाख पाँच हज़ार रुपए को हमने अंश पूंजी खाते में भी डाल दिया। अगली एंट्री में हमने आवंटन की राशि मांगी, किंतु इस राशि में अधिलाभ की राशि भी सम्मिलित है। तो इसका हम ध्यान रखेंगे कि हम आवंटन खाते को यहाँ पर डेबिट करेंगे। कुल राशि जो है आवंटन की वो पाँच रुपए की है। पैंतीस हज़ार अंश यानी शेयर कंपनी ने जारी किए हैं। तो पैंतीस हज़ार गुणा पाँच, एक लाख पचहत्तर हज़ार रुपए आवंटन पर मांगे गए। लेकिन इस कुल राशि में से दो रुपए प्रति अंश के अनुसार सत्तर हज़ार रुपए बच्चों, दो रुपए प्रति अंश यानी पैंतीस हज़ार अंशों को दो से गुणा करें तो सत्तर हज़ार रुपए प्रतिभूति प्रीमियम यानी कि सिक्योरिटी प्रीमियम आरक्षित खाते में हम डालेंगे और बाकी की राशि अंश पूंजी खाते में आ जाएगी। तो इस प्रकार हमने देखा कि ये जो प्रीमियम है, जो अधिलाभ है, इसकी राशि को हम जिस किश्त पर, जिस मांग पर इसे मांगा गया है, उस वक्त इसे हम क्रेडिट करते हैं, क्योंकि ये हमारे लिए एक तरह की अतिरिक्त आय है। इसके पश्चात कंपनी को यह कुल राशि प्राप्त हो गई तो बैंक खाता डेबिट और अंश आवंटन खाता क्रेडिट हो गया और फिर कंपनी ने प्रथम व अंतिम मांग इकट्ठा चार रुपए की राशि मांग ली तो पैंतीस हज़ार अंशों पर चार रुपए यानी एक लाख चालीस हज़ार रुपए कंपनी ने मांगे, जो कि उसे बड़े आराम से प्राप्त हो गए। तो यहाँ सिर्फ़ ये सीखने वाली बात थी कि प्रीमियम का जो राशि है, उसकी जो राशि है, उसे हम जिस भी मांग पर मांगेंगे, उसे हम यहाँ जैसे कि दिखाया गया उस तरह से उसे हम क्रेडिट करके दिखाएँगे। बच्चों, अब आगे चलते हैं। हम अपनी अगली परिस्थिति को देखते हैं। अगली परिस्थिति एक बहुत ही महत्वपूर्ण परिस्थिति है। इसे हम अंशों के हरण के नाम से भी जानते हैं। बच्चों, हरण का मतलब है फोरफीट यानी छीन लेना। ऐसा तब होता है जब कोई अंशधारक किसी किश्त जैसे कि आवंटन, प्रथम मांग या द्वितीय मांग आदि की राशि को मांगने पर, समय देने पर भी वो उसे नहीं चुका पाता और कंपनी उसे एक निश्चित समय अवधि की सीमा बताकर बोलती है कि इस निश्चित समय तक उसे वह राशियाँ देनी है। यदि बार-बार बोलने पर भी कोई अंशधारक वह राशि नहीं दे रहा है तो कंपनी उसके अंश उससे छीन लेती है, उससे वापस ले लेती है।
ठीक है, क्योंकि उसने कंपनी के मांगने पर भी वह राशि उसे नहीं दी, तो कंपनी उसके, उस अंशधारक के अंशों को ना केवल छीन लेगी, उसका हरण कर लेगी, बल्कि उस अंशधारक ने जितनी भी राशि अभी तक दी है वह राशि भी कंपनी जब्त कर लेगी। ऐसे में जिस वक्त यह जब्ती या हरण किया जाता है उस वक्त हमें क्या प्रविष्टि करनी होती है, क्योंकि हम अंशों को अब हरण करके उन्हें कैंसिल कर रहे हैं, उन्हें खत्म कर रहे हैं, तो अब हम अंश पूंजी खाते को डेबिट करेंगे। जैसा हम जारी करते वक्त अंश पूंजी खाते को क्रेडिट करते हैं, अब हम उनको कैंसिल या खत्म कर रहे हैं तो हम उसे डेबिट करेंगे। तो हमारी प्रविष्टि में सबसे पहले अंश पूंजी खाता यहाँ पर डेबिट हो जाएगा। इसके पश्चात बच्चों क्रेडिट में हमें एक तो यह दिखाना है कि हमने कितनी राशि जब्त की, तो जो राशि हम जब्त करते हैं वो अंश हरण खाते के नाम से आती है। मान लेते हैं एक बहुत सरल उदाहरण कि एक अंशधारक के पास दस रुपए राशि का एक अंश था, एक शेयर था, जिसमें से वह छह रुपए दे चुका था और चार रुपए उसे देने थे। तो दस रुपए की जो कुल उसके अंश पूंजी की राशि है जो हमने उससे मांग ली थी, यह भी ध्यान रखना है आपको कि अंश पूंजी में यहाँ पर वह राशि हम लिखते हैं जिसे कॉल्ड अप कैपिटल कहा जाता है, जिसे हमने मांग लिया था। ठीक है, कॉल्ड अप अर्थात इसे मांगा जा चुका था, मांगी गई राशि। तो ये जो मांगी गई राशि है, कुल राशि, यह अंश पूंजी खाते में डेबिट हुई। उसमें से जो राशि अंशधारक ने हमें दे दी वह राशि यहाँ पर अंश हरण खाते के नाम से आती है। यह कंपनी को प्राप्त हो चुकी राशि से दिखाई जाती है। और अन्य राशियाँ जो कि उस अंशधारक ने नहीं दी वो उनकी किस्तों के नाम के अनुसार हम एक एक करके क्रेडिट कर देते हैं। तो बच्चों इस प्रविष्टि को आइए अब एक उदाहरण की सहायता से हम समझेंगे और देखते हैं कि इन परिस्थितियों में हमें किस प्रकार प्रविष्टियाँ करनी होती हैं। होंडा लिमिटेड ने सौ रुपए के दस हजार शेयर जारी किए, जिस पर राशि कुल इस प्रकार मांगी गई, बीस रुपए आवेदन पर, तीस रुपए आवंटन पर, बीस रुपए प्रथम मांग पर और शेष तीस रुपए द्वितीय व अंतिम मांग पर। कंपनी को दस हजार अंशों के लिए ही आवेदन प्राप्त हुए और उनका आवंटन किया गया। सुप्रिया द्वारा तीन सौ अंशों पर देय दोनों मांगों को छोड़कर सभी देय राशि प्राप्त हो गई। यानी सुप्रिया नाम की एक अंशधारक थी जिसने ती, उसके पास तीन सौ अंश थे, उससे दो मांगे यानी बीस रुपए की प्रथम और तीस रुपए की द्वितीय मांग मांगी गई जो कि उसने नहीं दी। इनको छोड़कर बाकी सारी राशि हमें प्राप्त हो गई। इस राशि, इस अंश का हरण कर लिया गया। तो बच्चों आइए अब इसके हल को देखते हैं और इन प्रविष्टियों को समझने की कोशिश करते हैं। बच्चों दस हजार अंशों पर बीस रुपए की आवेदन राशि प्राप्त हुई। तो ये सरल प्रविष्टियाँ मैं जल्दी जल्दी आपको आगे लेकर चलता हूं। हम अपनी मुख्य प्रविष्टि पर इसे विस्तार में चर्चा करेंगे।
दस हज़ार अंशों पर बीस रुपए की राशि प्राप्त हुई आवेदन पर, बैंक खाते में दो लाख रुपए आ गए। यह दो लाख रुपए हमने अंश पूंजी में हस्तांतरित कर दिए। हमने आवंटन पर तीस रुपए मांगे, दस हज़ार पर तीस रुपए यानी तीन लाख रुपए आ गए। हमने उसको भी आगे जाकर अंश पूंजी खाते में पहले दे किया, फिर हमने बैंक खाते से उसको दिखा दिया। अब आपको ध्यान देना है, कंपनी ने प्रथम मांग की बीस रुपए की प्रथम मांग थी, दस हज़ार गुणा बीस, दो लाख रुपए कंपनी ने मांगे, लेकिन जब पैसे मिलने की बारी आई तो सुप्रिया के पास 300 अंश थे, उन 300 अंशों पर 20 रुपए यानी 6000 रुपए उसने नहीं दिए, तो हमारे बैंक खाते में आ गए 6000 रुपए के घटाने के बाद एक लाख चौरानवे हज़ार रुपए। इसी प्रकार जब द्वितीय मांग की गई तीस रुपए की, दस हज़ार अंशों पर तीन लाख रुपए हमने मांगे, फिर से सुप्रिया के तीन सौ अंशों पर तीस रुपए यानी कि नौ हज़ार रुपए नहीं मिले, तो हमारे बैंक खाते में आ गए दो लाख इक्यानवे हज़ार रुपए। इसके पश्चात बच्चों उसके अंशों का हरण किया गया है। तो अब हरण की जो प्रविष्टि हमने पीछे सीखी थी उसे हम इस उदाहरण में देखते हैं। सबसे पहले आप यहाँ पर अंश पूंजी खाता दिखाएँगे। यहाँ पर 300 अंश थे सुप्रिया के, जिन पर कुल 100 रुपए मांग लिए गए थे, तो 300 गुणा 100 रुपए यानी तीस हजार रुपए अंश पूंजी खाते को हमने डेबिट किया। अब जो राशि वो दे चुकी थी उसे हम अंश हरण खाते में दिखाएँगे। उसने आवेदन और आवंटन की राशि दे दी थी, बीस रुपए और तीस रुपए उसने दे दिए थे। पचास रुपए गुणा उसके तीन सौ अंश, तो तीन सौ गुणा पचास बच्चों ये पंद्रह हजार रुपए अंश हरण खाते में यहाँ पर आ गए। अब जो जो राशियाँ उसने नहीं दी उसे एक एक करके हम किस्तों के नाम से दिखाएँगे। उसने बीस रुपए की प्रथम मांग की राशि नहीं दी तो यहाँ आ गया अंश प्रथम मांग खाता, जो कि तीन सौ गुणा बीस रुपए यानी छह हजार रुपए वहाँ आ गए। इसी प्रकार तीन सौ अंशों पर तीस रुपए का द्वितीय मांग ना देने की वजह से अंश द्वितीय मांग खाते के नाम से हमने नौ हजार रुपए यहाँ दिखा दिए। तो बच्चों ये आपकी अंश हरण की प्रविष्टियाँ थी। तो बच्चों अब हम आगे बढ़ते हैं और एक आखिरी लेकिन बहुत ही अच्छे विस्तृत व महत्वपूर्ण प्रश्न के साथ इस अध्याय का समापन करते हैं। इस प्रश्न में हम हरण की प्रविष्टियों को तो देखेंगे ही, साथ में हम यह भी देखेंगे कि कई बार कंपनी जब अंशों का हरण करती है, उन्हें छीनती है, जब्त करती है, तो उसके कुछ समय पश्चात वह उन अंशों को किसी अन्य व्यक्ति को पुनः जारी कर देती है, जिसे हम री इशू के नाम से भी जानते हैं। क्योंकि ये बहुत साधारण सी बात है कि कंपनी अपने पास उन अंशों को रखकर क्या करेगी। यदि उसने पहले किसी व्यक्ति को दिए, उस व्यक्ति ने उन्हें पूरे पैसे नहीं दिए, कंपनी ने उसके जो पैसे आए उसे जब्त कर लिए, तो कंपनी उन अंशों को जनता को जारी कर देती है। इसे हम पुनः निर्गमन या रीइशू की प्रक्रिया कहते हैं। इस प्रश्न को देखते हैं। इस प्रश्न को बच्चों इसके हल में आप एक एक प्रविष्टि को अच्छे से देखें, जिसके ज़रिए आपके इस पूरे अध्याय का पुनर्अभ्यास हो सके। बच्चों, इस प्रश्न में हाईलाइट इंडिया लिमिटेड नाम की कंपनी है, जिसने सौ रुपए के तीस हज़ार अंश जारी किए हैं बीस रुपए के अधिमूल्य पर, यानी सौ रुपए के अंशों को उसने एक सौ बीस रुपए में जारी किया है। इस 120 रुपए की राशि को कंपनी ने 40 रुपए आवेदन पर, जिसमें से 10 रुपए अधिमूल्य के भी हैं। तो बच्चों ध्यान रखना है, ये जो 40 रुपए कंपनी ने मांगे हैं, इन 40 रुपयों में से 10 रुपए अधिमूल्य के हैं, तो 30 रुपए की राशि अंश पूंजी की है। आवंटन के 30 रुपए में से 10 रुपए अधिमूल्य के हैं, फिर 30 रुपए प्रथम मांग और 20 रुपए द्वितीय व अंतिम मांग पर मांगे गए। कंपनी ने तीस हज़ार अंश जारी किए थे, उसे चालीस हज़ार अंशों के आवेदन प्राप्त हुए, जिसमें से उसने पैंतीस हज़ार अंश के आवेदकों को अनुपातिक आवंटन यानी प्रोराटा अलॉटमेंट किया, अर्थात बाकी के पाँच हज़ार आवेदकों को उसने वापस कर दिया, उनकी राशि लौटा दी। रोहन नाम का एक शख्स जिसके पास 600 अंश थे, उसने आवंटन राशि का भुगतान नहीं किया, वह असफल रहा उसमें, और उसके अंशों को आवंटन के पश्चात हरण कर लिया गया। अमन नाम का एक व्यक्ति जिसके पास 1050 अंश के आवेदन थे, अमन ने 1050 अंशों के लिए आवेदन किए थे, उसने प्रथम मांग की राशि का भुगतान नहीं किया, उसके अंशों का प्रथम मांग के पश्चात हरण किया गया है। बच्चों ये बड़ा प्रश्न है, आप इसकी बारीकियों को, इसकी सभी सूचनाओं को विस्तार में एक एक करके देखेंगे और याद करेंगे। जब हम हल करेंगे तो हम वापस इन सूचनाओं पर भी आएँगे ताकि आप एक एक सूचना का हल के साथ समायोजन कर सकें। द्वितीय और अंतिम मांग जब मांगी गई तो उस पर सभी राशि प्राप्त हुई है। कंपनी ने जितने भी अंश हरित किए, उन हरण किए गए अंशों में से एक हज़ार अंशों को अस्सी रुपए प्रति अंश के रूप में पुनः निर्गमित कर दिया गया, जिसमें अमन के सारे अंश शामिल हैं। तो इस प्रकार हमें हाईलाइट लिमिटेड की पुस्तकों में प्रविष्टियाँ करके दिखानी है। तो बच्चों चलिए अब इसके हल को सीधा देखते हैं और प्रविष्टियों को समझने की कोशिश करते हैं। चालीस हजार अंशों के लिए कंपनी को आवेदन प्राप्त हुए हैं, चालीस रुपए आवेदन की राशि थी, तो चालीस हजार गुणा चालीस यानी सोलह लाख रुपए कंपनी को आवेदन पर प्राप्त हुए। अब बच्चों इस आवेदन की राशि का हमें क्या करना है, इसको हस्तांतरित करना है। ध्यान से एक एक करके हम इसको हस्तांतरित करेंगे। सबसे पहले तो बच्चों हम ये ध्यान रखेंगे कि कंपनी ने पांच हजार आवेदनों को तो पूर्ण रूप से अस्वीकार करके रद्द कर दिया, तो उन पांच हजार की आवेदन राशि वापस करनी है। तो पांच हजार गुणा चालीस यानी दो लाख रुपए कंपनी ने यहां पर, जिसे हम यहां भी दिखा सकते हैं, ये बैंक खाते से वापस किए।
सोलह लाख में से दो लाख तो हमने वापस कर दिए। अब जो चौदह लाख रुपए के आवेदन की राशि हमारे पास यहाँ बची है, इसमें से बच्चों अंश पूंजी खाते में कितनी राशि जाएगी? तीस हज़ार अंश, तीस रुपए उनकी मूल राशि थी, क्योंकि आवेदन पर जो चालीस रुपए मांगे गए उसमें दस प्रीमियम के थे, बचे तीस। तो तीस रुपए गुणा तीस हज़ार यानी नौ लाख रुपए अंश पूंजी खाते में। इसके पश्चात दस रुपए की प्रीमियम की राशि, तीस हज़ार गुणा दस यानी तीन लाख रुपए प्रीमियम पे गए। जो बाकी बच गया वो कंपनी आगे यूज़ करेगी, उसका उपयोग करेगी, तो उसे हम अंश आवंटन खाते में डाल देंगे, क्योंकि हमने लोगों को अनुपातिक शेयर या अंश आवंटित किए हैं, सबको पूरे शेयर नहीं मिले हैं, तो उनकी अतिरिक्त राशि अब आगे इस्तेमाल की जाएगी। इसके पश्चात कंपनी ने आवंटन की राशि को मांगा। तीस हज़ार अंशों पर कंपनी ने तीस रुपए की आवंटन की राशि मांगी है, तो उसके हिसाब से नौ लाख रुपए आवंटन के बनते हैं, लेकिन उसमें दस रुपए प्रीमियम के हैं, तो दस रुपए के हिसाब से तीन लाख रुपए हमने प्रीमियम में दिखा दिए, नौ लाख कुल हमने मांगे। बच्चों नौ लाख में से दो लाख रुपए आप देखेंगे यहाँ पर हम पहले ही आवंटन में दिखा चुके हैं, यानी हमें सात लाख रुपए और चाहिए। अब इन सात लाख रुपयों में से भी एक अंशधारक ने हमें आवंटन की राशि नहीं दी, तो हमें अब उसकी गणना करनी है कि हमें आवंटन पर कितनी राशि प्राप्त होगी। एक बार हम प्रश्न को वापस देखते हैं कि किस अंशधारक ने हमें राशि नहीं दी। रोहन नाम का अंशधारक जिसे 600 अंश प्राप्त हुए थे, ध्यान रखेंगे इसको 600 अंश प्राप्त हुए थे। तो बच्चों अब हम आगे देखते हैं कि क्योंकि इसको 600 अंश प्राप्त हुए थे, किंतु इसने आवेदन तो ज्यादा किए होंगे, तो रोहन ने कितने अंश आवेदित किए थे? 600 अंश यदि उसे मिले हैं, कंपनी ने अंशों का आवंटन 35-30 के अनुपात में किया, यानी पैंतीस हजार आवेदकों को तीस हजार अंश दिए। तो इस हिसाब से यदि हम 35 और 30 का एक अनुपात बनाते हैं तो इसका अर्थ यह निकल के आता है कि रोहन ने 700 अंशों के लिए आवेदन दिया होगा। 700 अंशों के आवेदन को करते वक्त उसने 40 रुपए का भुगतान किया होगा, तो यानी कि उसने अट्ठाईस हजार रुपए की राशि दी होगी, किंतु उसको अंश मिले 600। इन 600 अंशों पर 40 रुपए यानी कि चौबीस हजार रुपए उसके हमने आवेदन पर उपयोग कर लिए। अब इसकी जो ये चार हजार रुपए की अतिरिक्त राशि है, ये हम आवंटन पर उपयोग करेंगे। आवंटन पर रोहन से उसके 600 अंशों पर 30 रुपए के हिसाब से अठारह हजार रुपए मांगे गए।
अठारह हज़ार में से चार हज़ार रुपए तो रोहन ने पहले ही एडवांस में दे रखा है, यानी हमें उसे उससे चार हज़ार रुपए घटाने के बाद चौदह हज़ार रुपए और चाहिए थे, जो कि उसने नहीं दिए। तो इसका अर्थ यह निकलता है कि रोहन से हमें चौदह हज़ार रुपए नहीं मिले। कुल हमें सात लाख रुपए चाहिए थे आवंटन पर, जिसमें से चौदह हज़ार नहीं मिले तो हमारे आवंटन पर बैंक खाते के नाम से छह लाख छियासी हज़ार रुपए, सात लाख में से चौदह हज़ार रुपए रोहन की राशि घटाने के बाद छह लाख छियासी हज़ार रुपए की राशि हमें प्राप्त हुई। इसके पश्चात उसके खातों का, यानी उसके अंशों का हरण किया गया। तो उसके 600 अंश गुणा हमने उससे क्या-क्या राशि मांगी थी, हमने उससे 30 रुपए आवेदन के प्रीमियम को छोड़कर और 20 रुपए आवंटन के, यानी कुल 50 रुपए हमने उससे मांग लिए थे। तो 600 अंशों पर 50 रुपए यानी तीस हजार रुपए अंश पूंजी खाते में आ जाएँगे। इसमें से उसने क्या-क्या दे दिया बच्चों, उसने एक ही बार 40 रुपए दिए थे जिसका कुल आया था अट्ठाईस हजार रुपए। तो वो अट्ठाईस हजार रुपए जो उसने दिए थे बच्चों, वो अट्ठाईस हजार रुपए हमें हरित करने हैं, लेकिन उस अट्ठाईस हजार रुपए में से दस रुपए तो बच्चों प्रीमियम के थे जो कि आवेदन पर थे, 600 अंशों पर दस रुपए प्रीमियम के वो दे चुका है। तो ये छह हजार रुपए छोड़कर बाकी के बाईस हजार रुपए हम उसकी पूंजी के मानते हैं और उस बाईस हजार को हमने हरित कर लिया, तो हमारी हरण खाते में बाईस हजार रुपए की राशि आ गई। उसने आवंटन के चौदह हजार रुपए नहीं दिए, तो बच्चों कुल बाईस और चौदह छत्तीस हजार रुपए यहाँ पर आ गए। अब जो छह हजार रुपए अतिरिक्त डेबिट हमें करना है वो इसलिए करना है क्योंकि उसने प्रीमियम की राशि जो हमने उससे आवंटन के वक्त इस राशि में मांगी होगी वो उसने नहीं दिए, तो अब हमें इस खाते को बंद करने के लिए उसे छह हजार रुपए से डेबिट करना होगा। यह छह हजार रुपए की राशि यहाँ पर आएगी जिससे कि हमारा डेबिट भी छत्तीस हजार रुपए का हो जाए और क्रेडिट भी छत्तीस हजार रुपए का हो जाए। इसके पश्चात हम प्रथम मांग पर चलते हैं। बच्चों प्रथम मांग पर अब हमने कुल आठ लाख बयासी हजार रुपए मांगे हैं, क्योंकि अब हमारे पास अंश बचे हैं उनतीस हजार चार सौ। उनतीस हजार चार सौ अंशों पर प्रथम मांग की राशि हम मांगेंगे तो कुल राशि आठ लाख बयासी हजार रुपए की आ जाएगी। अब ये आठ लाख बयासी हजार रुपए की राशि अब देखते हैं कि इसमें से कितनी हमें प्राप्त होगी। तो बच्चों अगली प्रविष्टि में हम देखेंगे कि बैंक के नाम पे हमारे पास आठ लाख पचपन हजार रुपए आए। क्यों आए? क्योंकि इस बार अमन नाम का एक व्यक्ति था जिसने एक हजार पचास अंशों का आवेदन किया था। हमें ध्यान रखना है कि ये एक हजार पचास उसकी आवेदन की संख्या है।
उसको आवंटन हुआ है 30-35 के अनुपात में, यानी हर 35 आवेदन पर 30 आवंटन हुए हैं। तो इससे हम निकालेंगे कि उसको कितने अंशों की प्राप्ति हुई। तो बच्चों, उसे कुल 900 अंशों की प्राप्ति हुई। उसने अपने 900 अंशों पर हमें प्रथम मांग की राशि नहीं दी। प्रथम मांग 30 रुपए की थी। 900 अंशों पर 30 रुपए यानी कि सत्ताईस हजार रुपए हमें प्राप्त नहीं हुए। हमने आठ लाख बयासी हजार रुपए मांगे थे, जिसमें से सत्ताईस हजार रुपए नहीं मिले, तो हमें कुल प्राप्त हुए आठ लाख पचपन हजार रुपए, जो कि बैंक खाते में हमने डाल दिए। इसके तुरंत पश्चात उसके अंशों का हरण किया गया है। तो बच्चों, उसके पास अंश है 900। अभी तक उससे हम क्या-क्या मांग चुके हैं? तीस रुपए प्रथम मांग, उससे पहले बीस रुपए आवंटन, उससे पहले तीस रुपए आवेदन। तीस, बीस और तीस यानी कि अस्सी रुपए उससे हमने मांगे हैं। तो 900 अंशों पर अस्सी रुपए यानी बहत्तर हजार रुपए अंश पूंजी खाते में आ गए। इसमें से क्या-क्या उसने दे दिया? उसने तीस रुपए का आवेदन और बीस रुपए का आवंटन दे दिया, प्रथम मांग वो नहीं दे पाया। तो 900 अंशों पर कुल पचास रुपए वो दे चुका है, तो इसलिए पचास से गुणा करके पैंतालीस हजार रुपए जो उसने दिए वो हमने जब्त कर लिए, जो कि अंश हरण खाते में चले गए। और बाकी जो नहीं दिया वो प्रथम मांग की राशि थी, उसको हमने प्रथम मांग के नाम से सत्ताईस हजार रुपए वहां दिखा दिए। बच्चों, इसके पश्चात कंपनी ने बाकी के बचे हुए अंशों पर द्वितीय व अंतिम मांग की है। तो इन अंशों पर उसने, कंपनी ने कुल अब कितने अंश बचे कंपनी के पास? अट्ठाईस हजार पांच सौ, क्योंकि 900 अंश अमन के और 600 अंश रोहन के, 1500 अंश छीनने के बाद 30,000 में से 28,500 अंश पर हमने यह मांग की राशि मांगी, जो कि हमें पूर्णतः प्राप्त हो गई। इसके पश्चात कंपनी ने उन हरित अंशों में से 1000 अंश, 1500 में से 1000 अंश कंपनी ने पुनः निर्गमित किए अस्सी रुपए पर। एक हजार अंशों पर कंपनी ने अस्सी रुपए लिए तो अस्सी हजार रुपए कंपनी को प्राप्त हो गए। अंशों का मूल्य सौ रुपए है, तो बीस रुपए का कंपनी ने बट्टा यानी डिस्काउंट दिया। वो डिस्काउंट की राशि हरित राशि में से हम एडजस्ट या समायोजित कर सकते हैं। हरित राशि हमारे लिए एक तरह का अतिरिक्त लाभ है, पुनर्निर्गमन पर एक तरह का यह हानि हुआ, इस हानि को उस लाभ से हम समायोजित कर सकते हैं। तो इसलिए जो बीस हजार रुपए का नुकसान है वो हमने अंश हरण खाते के नाम से दिखाया और कुल अंश पूंजी एक हजार शेयर सौ रुपए के नाम से इसमें आ गई। बच्चों, इसके पश्चात अंश हरण खाते में जितनी राशि हमारे पास थी उसमें से एक उपयुक्त राशि को निकाल के, जिसका अब कोई उपयोग नहीं बचा, उसे कंपनी द्वारा आरक्षित किया जाएगा पूंजी आरक्षित खाते के अंदर। तो इसलिए कंपनी के पास जो हरण की राशि बची थी उसमें से उन अंशों की राशि जो अब पुनर्निर्गमित हो चुका है उनके हरण की राशि का कोई उपयोग नहीं, तो उसे कंपनी ने निकालकर पूंजी आरक्षित खाते में डाल दिया।
इस प्रकार इस प्रश्न में हमने जितनी भी परिस्थितियाँ थी, चाहे वो अधिलाभ की हो, चाहे वो अधि मांग की यानी आवेदनों के अधिक आने की हो, या हरण या पुनः निर्गमन की हो, इनसे जुड़ी हुई प्रविष्टियों को वापस देखा। मैं आशा करता हूँ कि आपको यह प्रश्न व यह अध्याय समझ आया होगा। आज के लिए इतना ही। धन्यवाद।